हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे हैं। दोस्तों मैं pkmishra आप लोगों का LETS SCORE100 में वेलकम करता हूं। दोस्तों आज हम लोग लेटराइट सॉइल पढ़ने वाले हैं। पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा था alluvial soil, black soil and red and yellow soil. And दोस्तों हम लोगों ने एक ट्रिक शेयर करी थी कि Classification of Soil को कैसे हम लर्न करें कि हम उसे कभी भी ना भूल पाएँ। तो जो जिन मेरे दोस्तों ने वो पिछली वाली वीडियो नहीं देखी है उनके लिए एक क्विक रिकैप करते हैं कि वो क्या फॉर्मूला है। आइए देखते हैं। सो, हम लोगों ने जो फॉर्मूला लर्न किया था सॉइल की क्लासिफिकेशन को लर्न करने के लिए, वो फॉर्मूला है हमारा ये। हम लोगों ने F A R L A B, basically far lab, there are two words far and lab. हम लोगों ने फार लैब की हेल्प से Classification of Soil को याद किया था। आइए देखते हैं जो फार लैब वर्ड है या टर्म है, हर इसमें से हर लेटर किसके लिए स्टैंड करता है। आइए ध्यान से देखते हैं। तो here far stand for forest soil, A stand for alluvial soil, R stand for red and yellow soil, उसके बाद एल स्टैंड फॉर अपनी लेटराइट सॉइल जिसे आज हम अभी कुछ मोमेंट्स में शुरू करने वाले हैं, and A stand for arid soil जो वेस्टर्न राजस्थान में पाई जाती है, right, and B stand for black soil. दोस्तों ब्लैक सॉइल ने तो कमाल ही कर दिया। अब आप कहोगे कि सर सॉइल कैसे कमाल कर सकती है? जैसे हम लोगों का कई नाम होता है, पापा मम्मी घर पे हमें कुछ अलग नाम से बुलाते हैं, डॉक्यूमेंट में कुछ अलग नाम होता है, और जो हमारे खास दोस्त होते हैं वो भी हमारा एक नाम रख देते हैं और हमारे दोस्त हमें उसी नाम से पुकारते हैं। तो मुझे लग रहा है कि जो लेटराइट, जो बेसिकली ये जो हमारी ब्लैक सॉइल है, हम लोगों से इंस्पायर होकर के इसने भी तीन नाम रख लिए हैं। और ब्लैक सॉइल के ये तीन नाम कौन कौन से हैं? ब्लैक सॉइल तो है ही है, ब्लैक सॉइल को हम black cotton soil and regur soil भी बोलते हैं। सो लैब का जो बी था that stand for black soil. And दोस्तों आइए इसी के साथ हम लोग शुरू करते हैं लेटराइट सॉइल। सो सबसे पहले हम लोग ना लेटराइट का मतलब समझते हैं। लेटराइट का मतलब क्या होता है दोस्तों? जो लेटराइट वर्ड है हमारा वो लैटिन के वर्ड लेटर, देखते हैं ये जो लेटराइट है ये लैटिन के वर्ड, लैटिन भाषा के वर्ड लेटर।
लेटर। अब आप लोग कहोगे अरे सर आप पढ़ाते पढ़ाते कहाँ से लेटर पे आ गए, व्हाट्सएप के ज़माने में आप लेटर की बात कर रहे हो। एक्चुअली मैं इस लेटर की बात नहीं कर रहा हूँ जो आप समझ रहे हो, मैं इस लेटर की बात कर रहा हूँ जिसमें से अगर हम आईटीई निकाल दें, बेसिकली लेटराइट में से हम लोग आईटीई निकाल दें तो लैटिन वर्ड लेटर अपने आप आ जाता है। और लेटर का मतलब क्या होता है? ब्रिक, ईंट। हम लोग हिंदी में पढ़ते हैं ना कि ईंट से ईंट बजाना, वही मुहावरे का ईंट, राइट। तो आप कहेंगे सर ये जो हमारी लेटराइट सॉइल है इसका ईंट से क्या ताल्लुक? एक्चुअली दोस्तों होता क्या है, जो हमारी लेटराइट सॉइल है ये जब ड्राई होती है ना तो it becomes as hard and strong like a brick. इसीलिए इसको लैटिन भाषा के वर्ड लेटर में इसे ब्रिक भी बोलते हैं। All clear? Laterite soil Latin word later से बनी है और लेटर का मतलब पत्र नहीं होता जो आप लोग हिंदी में लिखते हो लेखन कौशल में। लेटर का मतलब क्या होता है? ब्रिक, ईंट, विच मीन्स स्ट्रांग। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम दोस्तों फीचर पढ़ने वाले हैं लेटराइट सॉइल की, हम लोग फीचर पढ़ने वाले हैं। और दोस्तों आप लोग जानते हो कि इन सॉइल्स पे ना ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं और वन मार्कर तो किसी पे भी कहीं भी बन सकता है कि कौन सी क्रॉप ग्रो करते हैं और किस केमिकल कंपाउंड यानी पोटाश या फॉस्फोरस या कैल्शियम कौन सा ज़्यादा होता है कौन सा कम होता है। बेसिकली केमिकल क्या बोलेंगे इसे, केमिकल कंपाउंड बेसिकली किस केमिकल से बनी है वो सॉइल, कौन किस केमिकल में रिच होती है, किसमें वो पुअर होती है, राइट। जैसे अपनी ब्लैक सॉइल जो होती है वो फॉस्फोरस कंटेंट में वीक होती है, जबकि अलूवियल सॉइल में भर भर के फॉस्फेरिक कंटेंट होता है, राइट। तो उसी तरीके से तो बेसिकली सॉइल पे किस तरह के क्वेश्चन आने वाले हैं, फीचर्स आ सकता है, सॉइल का फीचर बताइए, हर सॉइल का फीचर उसे हम ध्यान से लर्न करेंगे। और दूसरा जो क्वेश्चन बनता है सॉइल पे बेस्ड कि किस सॉइल में कौन सी क्रॉप ग्रो होती है। तीसरा क्वेश्चन हमारा बनता है जो सॉइल पे बेस्ड है वो ये है कि कौन सी सॉइल कहाँ पाई जाती है, राइट। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं लेटराइट सॉइल की फीचर्स। तो लेटराइट सॉइल का पहला फीचर है laterite soil develops under tropical. ध्यान ध्यान देना है आपको, ये जो आप लोग एक चीज और आ, नोटिस करते हो, होंगे कि सर आप तो स्लाइड को एकदम रेनबो बना देते हो। दोस्तों रेनबो बनाने के पीछे यही मकसद है कि जो भी वर्ड्स हाईलाइटेड हैं, कलर्ड हैं, अगर आप लोगों ने उसे आंसर में लिखा उन कीवर्ड्स को, आई कैन अश्योर यू कि आप लोगों को 80 ऑन 80 मिलेगा। एंड टीचर्स को मिला के रखना, पढ़ा के रखना, बी ओबीडियंट, रिस्पेक्ट करना, आई कैन गारंटी आउट ऑफ 20 आपको मिनिमम 18 या 19 वो दिलवा देंगे। अगर आप बहुत ही गुड बॉय जैसे रहोगे तो 20 गारंटीड है। Respect your teacher, she'll definitely help you to get 20 on 10, uh, 20 on 20 there and 80 on 80 तो हम यहाँ पा ही जाएंगे, क्योंकि हम लोग उसी के लिए यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, हम सारे, आप लोग भी और मैं भी। चलिए, so basically the laterite soil develops tropical, develops under tropical and sub tropical climate. तो किस तरह के क्लाइमेट में लेटराइट सॉइल डेवलप होती है? ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल। आप लोगों ने पिछली क्लासेस पढ़ रखा है ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल क्या होता है, बट थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। ट्रॉपिकल का मतलब ही होता है क्या? Hot humid and dry, hot humid and rainy, right? Hot humid and rainy मतलब ही होता है ट्रॉपिकल। इसका मतलब क्या हुआ? बहुत गर्मी पड़ती है, बहुत बारिश होती है, और जब गर्मी बारिश होगी, गर्मी यानी टेम्परेचर बहुत ज्यादा होगा, तो ह्यूमिडिटी तो अपने आप होगी। तो याद रखिए ट्रॉपिकल मतलब hot humid and rainy climate. तो क्लाइमेट तो जो ले, लेटराइट सॉइल के लिए कौन सी क्लाइमेट होती है? ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल। लेकिन वेदर कैसा होगा? वेदर भी wet and dry, wet and dry. Wet यानी रेनी हो गया, ड्राई मतलब हाई टेम्परेचर। आप लोगों को पता है कि जब जो रेन होती है और जो टेम्परेचर होता है वो रॉक्स को वेदर करने का काम करता है, उससे रॉक्स वेदर होती हैं, यानी रॉक्स टूटती हैं छोटे छोटे पार्ट्स में, छोटे छोटे टुकड़ों में, उसी से तो हमारी सॉइल बनती है, राइट। तो एक बार फिर से, the laterite soil develops under tropical and sub tropical climate, यानी क्लाइमेट कैसा होता है? ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल होता है। और सीजन कैसा होता है लेटराइट सॉइल के बनने का? अल्टरनेट होता है, wet and dry, wet and dry. Wet यानी रेनी सीजन, ड्राई यानी टू हॉट, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है laterite soil is the result of intense leaching. ध्यान दीजिए, वर्ड बहुत परेशान करता है आप लोगों को, इंटेंस लीचिंग। और इंटेंस लीचिंग होती क्यों है? Intense leaching is caused due to heavy rainfall, right. आप लोग एक चीज मन में सोचते होंगे, यार ये लीची जो फ्रूट होता है, लीची खाने में जितना ही टेस्टी होता है, ये जो लीचिंग वर्ड है वो उतना ही ट्रबल करता है, कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता। आज हम लोग समझते हैं, बहुत आसान होता है। लीचिंग बेसिकली होता क्या है, बहुत ही सिंपल वर्ड से हम लोग समझेंगे। जब बहुत ज़्यादा, जैसे हम लोगों ने देखा कि जहाँ पे लेटराइट सॉइल फॉर्म होती है वहाँ बहुत ज़्यादा बारिश होती है, राइट। तो जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है और बहुत तेज़ बारिश होती है तो जो लेटराइट सॉइल की अपर लेयर में प्लांट को सपोर्ट करने वाले न्यूट्रिएंट होते हैं उन्हें बोलते हैं वाटर सोल्यूबल प्लांट न्यूट्रिएंट, वो डिसॉल्व हो जाते हैं बारिश के पानी में। आप लोग अगर नोटिस करिए, जब बारिश होती है, यानी फ्लोर पक्की नहीं होनी चाहिए, सीमेंटेड फ्लोर नहीं होनी चाहिए, अगर आप लोग नोटिस करो तो बारिश की बूंदे में अगर इतना ताकत होती है कि वहाँ की सॉइल इरोज होने लगती है। आप लोग नोटिस किया होगा आप लोगों ने, जब कभी बारिश हो तो प्लेन में जाइए, मतलब मैदानी प्लेस में जाके देखिए जहाँ पे मिट्टी हो तो मिट्टी कटने लगती है, इरोड होने लगती है, इरो, इरोजन शुरू हो जाता है। उसी तरीके से यहाँ पे इस लेटराइट वाले रीजन में जैसा कि हम लोगों ने देखा, क्या देखा, अल्टरनेट वेट एंड ड्राई। तो यहाँ पर ड्राई का मतलब नहीं, यहाँ तो वेट का मतलब रेन से मतलब है, और ट्रॉपिकल मतलब आपको पता है बहुत ज़्यादा बारिश होती है। तो बहुत ज़्यादा बारिश में क्या होता है, जो सॉइल की अपर लेयर में न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वाटर, ये वाटर सोल्यूबल होते हैं, वाटर सोल्यूबल प्लांट न्यूट्रिएंट, यानी पानी में घुलने वाले और प्लांट्स को ताकत देने वाले, वो पूरी तरह से वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं। और डिसॉल्व होकर क्या होता है, आइए इस डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। यहाँ पे ये जो आई होप आप लोगों को क्लियर दिख रहा होगा, ये है सॉइल, लेटराइट सॉइल है। इस पे ये, आ, ये इस पे ये प्लांट एंड ट्रीज ग्रो हुए हैं, या आप ग्रास मान लीजिए, plant tree and grass, grass इस पे ग्रो हुए हैं, ठीक है। अब होता क्या है, जब बहुत ज़्यादा बारिश हो गई, यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा बारिश हो, कंटेनर वाटर लॉगिंग हो गई, मिट्टी एकदम गीली हो गई। अच्छा एक चीज़ और आप लोगों से बताना चाह रहा था, ये ड्राई होने पे, लेटराइट सॉइल ड्राई होने पे it becomes as hard as brick, लेकिन गीली होने पे it becomes you know light liquid, पानी में पूरी तरह से घुल जाती है। अपर लेयर की बात कर रहा हूं, सॉइल की अपर लेयर। यहां तो फिर, यहां तो देखिए ना, यहां तो बेडरॉक पे कंकड़ पत्थर भरे होते हैं, राइट। तो जब पूरी तरह से ये लिक्विड हो जाती है बारिश में, अपर लेयर की बात कर रहा हूं, तो धीरे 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 वो सीप थ्रू करती है। देखिए इस डायग्राम से हम लोग समझ सकते हैं। यहां से देखिए जितने भी न्यूट्रिएंट थे वाटर में सॉल्युबल, प्लांट को नरिश करने वाले, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं वाटर सोल्यूबल प्लांट न्यूट्रिएंट। अब देखिए इस डायग्राम से समझिए, घुल करके ये धीरे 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 क्या हो रहा है, ये बिल्कुल नीचे आ रहे हैं। अब एक कॉमन सेंस की बात है, प्लांट तो हम यहां ग्रो करेंगे ना, यहां पे न्यूट्रिएंट जब आ गए, जब यहां पे न्यूट्रिएंट यहां तक पहुंच गए, तो ये तो ये तो सॉइल एकदम से खराब ही हो गई, बेकार ही हो गई। वाटर सोल्यूबल जो प्लांट न्यूट्रिएंट थे, यानी सारी ताकतवर जो चीजें थी, जितने वैल्यूएबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म थे प्लांट को सपोर्ट करने वाले, सब पानी में घुल करके यहाँ नीचे आ गए। तो it becomes infertile, it becomes, देखो प्लांट की रूट्स भी दिखने लगती हैं, और it becomes weak, soil becomes really weak. तो हम लोगों ने क्या देखा, this soil is the result of intense leaching due to heavy rain. So basically एक बार समअप करते हैं, इंटेंस लीचिंग क्या है। अगर आपको समझाना हो या एग्जाम में लिखना हो तो सिंपल लिख सकते हैं आप।
Intense leaching is a process wherein when heavy rain occurs, water soluble plant nutrient gets dissolved with water and they seep through in the lower, they seep through the, they seep through the soil and reach to the lower level of the laterite soil, जहां पे कंकड़ पत्थर है। इसकी वजह से क्या हुआ, जो सॉइल वाली लेयर है वो वीक हो गई, इनफर्टाइल हो गई, राइट। अब हम लोग तीसरा पॉइंट देखते हैं। तो बेसिकली दो पॉइंट में, दो पॉइंट हमारा कंप्लीट हो गया। इसमें हम लोगों ने यही पढ़ा कि किस तरह के क्लाइमेट में ये फॉर्म होती है लेटराइट सॉइल और किस तरह का सीजन होता है जो उसके फॉर्मेशन में हेल्प करता है। तो सीजन और क्लाइमेट हो गया। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि ये सॉइल के फॉर्मेशन में लीचिंग का भी बहुत बड़ा रोल होता है। तो कौन-कौन से सॉइल के फॉर्मेशन, ये दोनों पॉइंट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दोनों पॉइंट, ये दोनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट क्यों, क्यों है? क्योंकि ये जो लेटराइट सॉइल किस, लेटराइट सॉइल किस कंडीशन में फॉर्म होती है उसको हम लोगों ने अच्छे से समझ लिया। तीन चीज अच्छे से याद रखिए, क्लाइमेट, सीजन और लीचिंग। क्लाइमेट कैसा होता है? Tropical and sub tropical. I am trying to make you learn, आप भी हमारे साथ कोशिश करिए, लर्न हो जाएगा। केवल तीन चीजें आपको याद रखनी है। तीन चीजों की वजह से लेटराइट सॉइल फॉर्म होती है। कौन सी तीन चीजें? Weather, climate and leaching. Weather कैसा होता है? ड्राई एंड वेट होता है। और क्लाइमेट कैसा होता है? Climate sub tropical and tropical होता है। और तीसरा हमारा लीचिंग है ये। तो ये तीन मेन फैक्टर हैं जिसके थ्रू लेटराइट सॉइल बनती है या फॉर्म होती है। चलिए नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक एंड तीसरा कैरेक्टरिस्टिक क्या है लेटराइट सॉइल की, वो देखते हैं हम। लेटराइट सॉइल की तीसरी कैरेक्टरिस्टिक है ये mostly deep to very deep, deep to very deep होती है और ये एसिडिक होती है। एसिडिक होती है मतलब जैसा कि, आ, जो हमारे स्टूडेंट्स साइंस में ज़्यादा जिनका इंटरेस्ट है वो पीएच का रेंज जानते होंगे। पीएच का रेंज 0 टू 14 होता है और जो 7 होता है, 7 रेंज जो होता है वो न्यूट्रल होता है। 7 के ऊपर चीज़ें क्या हो जाती हैं? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि 7 के ऊपर अगर पीएच लेवल 7 के ऊपर है तो क्या हो जाती है और पीएच लेवल 7 के नीचे है तो क्या हो जाती है, राइट। और यहाँ पे पीएच लेवल क्या है हमारा? यहाँ पे हमारा पीएच लेवल है किसका? लेटराइट सॉइल का पीएच लेवल कितना है? 6 से भी कम है। इसका मतलब बहुत ज्यादा एसिडिक है।
मैं हिंट दे रहा हूं आपको, सेवन से कम है तो सेवन है तो न्यूट्रल है, सेवन से कम है तो एसिडिक हो गई, और सेवन से ऊपर होगा तो क्या हो जाएगी? समझ रहे हैं? प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और जनरली क्या होता है, laterite soils are mostly deep to very acidic, generally deficient in plant nutrient. ये जो इंटेंस लीचिंग हो रही है उसी की वजह से तो प्लांट न्यूट्रिएंट्स में कमी आ जाती है लेटराइट सॉइल में, राइट? समझ पा रहे हैं आप लोग? अब I hope आप लोगों का लीचिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। आइए नेक्स्ट, हम लोग लेटराइट सॉइल के फीचर पढ़ रहे हैं, नेक्स्ट फीचर देखते हैं। अभी तक हम लोग one two three three features देख चुके हैं। चौथी फीचर क्या है लेटराइट सॉइल की? लेटराइट सॉइल की चौथी फीचर्स है हमारी, these soil support deciduous and evergreen forest. पिछली क्लासेस में आप लोग फॉरेस्ट के बारे में पढ़ चुके हैं, टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट पढ़ चुके हैं, तो उसके बारे में हम जिक्र नहीं करेंगे। डेसिडुअस एवरग्रीन फॉरेस्ट को सपोर्ट करते हैं and it is humus rich. जाहिर सी बात है, अगर अगर उस पर्टिकुलर एरिया में प्लांट्स हैं, ट्रीज हैं, तो when these plants and trees die, science में आप लोग जान पढ़ा होगा आप लोग अच्छे से कि जब ये प्लांट एंड ट्रीज डाई करते हैं तो डिकम्पोजर्स अपने काम में लग जाते हैं और सॉइल को फर्टाइल बना देते हैं। यानी ह्यूमस सॉइल में इसी तरीके से तो आती है ना, ठीक है। तो चलिए चौथी कैरेक्टरिस्टिक भी हमने पढ़ ली लेटराइट सॉइल की कि ये डेसिडियस एंड एवरग्रीन फॉरेस्ट को जहां पे सपोर्ट करती है वहां पे ये ह्यूमस रिच होती है। नेक्स्ट पॉइंट हम पढ़ते हैं, बेसिकली नेक्स्ट फीचर है लेटराइट सॉइल की, अंडर स्पार्स वेजिटेशन, यानी जहां पे वेजिटेशन कवर कम होगा, जहां पे वेजिटेशन कवर कम होगा, जहां पे ट्रीज दूर दूर, प्लांट दूर दूर तक दूर दूर ग्रो हुए होंगे, वहां पे क्या कंडीशन होती है? Under sparse vegetation and in semi arid environment it is generally humus poor. देखिए ये दोनों पॉइंट्स अच्छे से समझने की कोशिश हम लोग करते हैं। जहां पे इस सॉइल पर डेसिडियस एंड एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं वहां पे तो ह्यूमस रिच हो जाती है, राइट। बट जहां पे semi arid region, arid region हम लोग जानते हैं, यहां पे सेमी एरिड रीजन मतलब बारिश कम होती है, है ना। सेमी एरिड रीजन और स्पार्स वेजिटेशन जहां पे होते हैं, यानी प्लांट्स दूर दूर होते हैं, ट्रीज दूर दूर होते हैं, काफी दूर दूर ग्रो करते हैं, वहां पे क्या होता है, ह्यूमस पुअर हो जाती है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए ऐसा क्यों होता है, राइट। हम लोग आगे मूव करते हैं। इस पे तो क्वेश्चन जरूर बनता है।
Dash soil is prone to erosion and degradation due to their position on the landscape. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राइट। तो यहाँ पे basically laterite soil are prone to erosion and degradation due to their due to their position on the landscape. I hope आप लोगों को समझ में आया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Now we will move to the next slide and next slide talks about the areas की हमारी लेटराइट सॉइल किन किन एरियाज में पाई जाती है। आइए देखते हैं। ये भी क्वेश्चन आता है ना कि name the areas where laterite soil is found, या मैप में भी आ सकता है, है ना, उस नज़रिए से भी जरूरी है। तो आइए देखते हैं। तो एरियाज लेटराइट से सॉइल किन किन एरियाज में मिलती है? सदर्न स्टेट्स। तो आइए देखते हैं सदर्न स्टेट्स कौन कौन से हैं। ये देखिए आप लोगों को दिख रहा होगा, ये पतली सी नैरो स्ट्रिप, ये नैरो स्ट्रिप, ठीक है। एंड उसके बाद Western Ghats region of Maharashtra, ये तो हमारा हो गया, तो हमारा हो गया। उसके बाद ओडिशा और वेस्ट बंगाल में देखिए, ओडिशा में ये रहा, ओडिशा में ये रहा, वेस्ट बंगाल में ये रहा, नॉर्थ ईस्ट में ये रहा, राइट। और तमिलनाडु में भी मिलती है, ये रहा, है ना। सो बेसिकली हमारी ये किन किन एरियाज में मिलती है लेटराइट सॉइल? सदर्न स्टेट्स में मिलती है। सदर्न स्टेट्स में हमारा हो गया कर्नाटका हो गया, केरला हो गया, तमिलनाडु हो गया, आंध्र प्रदेश में भी मिलती है, आंध्र प्रदेश हो गया, राइट। महाराष्ट्र भी मिलती है, उड़ीसा में भी मिलती है, and some part of West Bengal and north east region में भी मिलती है। सो, ये एरियाज हो गए जहां पे हम मैप, जब हम लोग मैप पढ़ेंगे तो मैप में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे एंड आई ट्राई कि हम लोग एक अच्छी सी पिक्चर भी करें जो क्लियर दिखे। ये थोड़ी सी इसमें क्लैरिटी की कमी है, राइट। तो अब लोग समझते हैं कि देखिए हम लोगों ने भी क्या देखा, अभी हम लोगों ने देखा कि लेटराइट सॉइल के क्या फीचर होते हैं, हमें अच्छे से समझा। उसके बाद हमने हम लोगों ने ये देखा कि किन किन एरियाज में लेटराइट सॉइल मिलती है, ये हम लोगों ने देख लिया। अब तीसरा और लास्ट हम लोग ये देखने जा रहे हैं कि लेटराइट सॉइल में कौन कौन सी क्रॉप्स हम ग्रो करते हैं। आइए देखते हैं। So crops grown, laterite soil में हम लोग कौन कौन सी क्रॉप ग्रो करते हैं, आइए समझते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग है।
आफ्टर एडॉप्टिंग, अब हम लोगों ने इतनी प्रॉब्लम पढ़ी कि यार लीचिंग की वजह से सॉइल खराब हो जाती है, तो इसका सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन भी तो होगा, डेफिनेटली सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन ये है, after adopting appropriate soil conservation techniques, हम लोग क्या क्या कर सकते हैं, particularly in the hilly areas of Karnataka, Kerala and Tamil Nadu. देखते हैं ध्यान से, देखिए ये हमारा कर्नाटका हो गया, बेसिकली ये हमारा केरला हो गया, ये हमारा तमिलनाडु हो गया। तो अगर हम appropriate soil conservation techniques use करें तो तमिलनाडु, केरला एंड कर्नाटका में this soil is very useful for growing tea, coffee. Tea और कॉफी के बिना तो हमारा, हम लाइफ, मतलब हमारे मॉडर्न लाइफ को we can't even think about tea and coffee. So इसका ना एक बहुत ही सही तरीका है याद करने का कि अलूवियल सॉइल में किन किन स्टेट्स की अलूवियल सॉइल में टी और कॉफी होती है। तो आइए देखते हैं, इसको हम लोग ऐसे याद करेंगे, टी के के, टी के के की जिप होती है ना, जिप जो पैंट में लगती है, जिप, जिप। तो बेसिकली टी के के, टी के के यानी तमिलनाडु, केरला एंड कर्नाटका, इन थ्री स्टेट्स में, यानी हम टी के के में अगर हम अच्छे से टेक्निक्स वगैरह यूज करें सॉइल कंजर्वेशन की, तो तमिलनाडु, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका में हम लोग टी एंड कॉफी ग्रो कर सकते हैं, राइट। सेकेंड पॉइंट देखते हैं, red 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 laterite soil in Tamil Nadu, Andhra Pradesh and Kerala, यानी तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश एंड केरला में जो रेड लेटराइट सॉइल है that is good for growing cashews, जिसे हम लोग हिंदू में, हिंदी में काजू बोलते हैं। कैश्यूज तो आप लोग जानते ही होंगे। कैश्यूज से हम, हम नमकीन में भी ढेर सारी डिशेज में कैश्यू हम ऐड करते हैं, जो वाइट कलर का होता है, आप लोग जानते होंगे, राइट। तो हम लोगों ने क्या देखा कि जो अलूवियल सॉइल है वो हमें चाय कॉफ़ी पिलाती है और काजू की नमकीन खाने के लिए देती है, कैश्यू की नमकीन खाने के लिए देती है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। एक चीज़ और हम इसे जोड़ते हैं कि लेटराइट सॉइल हमें क्या क्या देती है खाने के लिए। लेटराइट सॉइल से हमें टी, कॉफ़ी एंड काजू की नमकीन खाने को मिलती है। और केवल याद करने के लिए एक चीज़ और हम कर सकते हैं, हम लोग चलते हैं अलूवियल सॉइल में। अलूवियल सॉइल हमें क्या देती है? अलूवियल सॉइल हमें देती है दाल, चावल, रोटी। दाल इज पल्स, चावल is paddy, roti is wheat.
right. Paddy, rice and wheat grow होती है। तो हमने जब दाल चावल रोटी खा लिया तो उसके बाद क्या हो जाए, उसके बाद कुछ मीठा हो जाए, मीठा मतलब शुगर केन। तो इस तरीके से हमें याद हो गया कि अलूवियल सॉइल में कौन कौन सी क्रॉप ग्रो होती है। तो अलूवियल सॉइल ने हमें दाल चावल रोटी खिलाई और मीठा खिलाया, एंड लेटराइट सॉइल ने हमें टी कॉफी पीने के लिए दी और नमकीन हमने कैशू की नमकीन खाई। उसके बाद हमें ब्लैक सॉइल ने क्या दी, ब्लैक सॉइल ने हमें पहनने के लिए कॉटन की शर्ट या टी शर्ट दी। इस तरीके से हम इसे याद रख सकते हैं। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। सो बेसिकली एक, एक और तरीका है मैं आप लोगों से शेयर करना चाह रहा हूं, वो टी के के वाला ही, ताकि आप लोग भूल, भूलें ना। टी के के बहुत ही इजी है। देखिए यहाँ पे तमिलनाडु हो गया टी, यहाँ पे केरला हो गया के, यहाँ पे कर्नाटका हो गया अगेन के। तो टी के के में क्या मिलता है, टी ग्रो होती है एंड कॉफी ग्रो होती है, राइट। अब टी के के का ये वाला के हटा दो आप। अभी हमने इसको इस तरीके से सेमी सर्कल इस तरीके से बनाया। एक मिनट इसे मैं इरेज करता हूं पहले, फिर से देखते हैं। ये तमिलनाडु है, ये केरला है, ये कर्नाटका है। अभी हमने सेमी सर्कल को इस तरीके से घुमाया तो टी के के में टी एंड कॉफी ग्रो होती है, राइट। अब हमें किन किन स्टेट्स में कैशू ग्रो होता है लेटराइट सॉइल में, वो देखना है। बहुत ही इजी है इसको। अब हम सेमी सर्कल को उल्टा करेंगे इस तरीके से। Now it will move to this direction and first वाले को हम कैंसिल कर देंगे, यानी कर्नाटका में कैशू नहीं होता। कैशू कहां कहां होता है, बहुत ईजी है। कैशू कहां कहां होता है, कर्नाटका कट गया, क्या बचा, केरला, तमिलनाडु एंड आंध्र प्रदेश। ठीक है, ट्रस्ट मी, आप एक बार प्रैक्टिस करिए, आपको याद हो जाएगा। चलिए नाउ इसी के साथ हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं एंड हमारा next slide talks about arid soil, right. Arid soil की अपनी अलग कैरेक्टरिस्टिक होती है, इसकी एक अपनी अलग फीचर होती है और इसमें अलग तरह की ग्रो, क्रॉप ग्रो होती है और ये अलग रीजन में पाई जाती है। आइए देखते हैं एरिड सॉइल। पहला, पहला पॉइंट, पहला फीचर, एरिड सॉइल का पहला फीचर, जो एरिड सॉइल होती है वो हम ह्यूमंस से कुछ ज़्यादा ही इंस्पायर हो गई है। जैसे हम ह्यूमंस कैमेलियन की तरह रंग बदलते हैं, वैसे हमारी ये एरिड सॉइल भी रंग बदलती है, कभी रेड हो जाती है, कभी ब्राउन हो जाती है। आइए देखते हैं। Arid soils range from red to brown, कहीं कहीं पे रेड होती है, कहीं कहीं पे ब्राउन होती है, अलग अलग कंडीशंस में अलग अलग कलर होते हैं इसके।
इसीलिए ये मेरी फेवरेट सॉइल है। देखते हैं, arid soil are generally sandy, sandy in texture. याद है जो हम लोगों ने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि सॉइल को क्लासीफाई करने के बेसिस क्या होता है, थिकनेस था उसमें, टेक्सचर था। टेक्सचर मतलब हम लोगों ने क्या समझा था, टेक्सचर मतलब सिंपल सा होता है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं। टेक्सचर मतलब होता है सैंड, सिल्ट और क्ले का प्रपोर्शन क्या है उस पर्टिकुलर सॉइल में। तो एरिड सॉइल में क्या है, न सिल्ट है न क्ले है, होगी तो बहुत कम होगी, मेजोर, मेजोरिटी में क्या होता है इसमें सैंड, और जिसके पार्टिकल्स काफी बड़े होते हैं। So arid soils are generally sandy in texture and saline in nature. मिल गया क्वेश्चन, वन मार्कर बनता है, ठीक है, इस पे। तो एरिड सॉइल के हम लोग दूसरी फीचर देखते हैं, थर्ड फीचर देखते हैं। थर्ड फीचर क्या है, in some areas the salt content is very high arid soil में, and common salt is obtained by evaporating the water. इसी बात पे हम लोग सांभर सॉल्ट लेक को कैसे भूल सकते हैं दोस्तों। आपको पता होना चाहिए और पता होगा भी आप लोगों को कि Rajasthan is the third largest salt producer in our country, right. तो इस तरीके से हम एक चीज और थोड़ा सा क्विक रिकैप करते हैं। अलूवियल सॉइल ने खाना खिलाया, ब्लैक सॉइल ने कपड़ा पहनाया, लेटराइट सॉइल ने स्नैक्स कराया, चाय कॉफी और कैशू की नमकीन, और एरिड सॉइल क्या खिला रही है, नमक खिला रही है। बिना नमक के तो कुछ भी टेस्टी नहीं लगता। क्लियर? इस तरीके से हम इसे याद रख सकते हैं। सो थर्ड पॉइंट हम पढ़ रहे थे, in some areas the salt content is very high and common salt obtained by evaporating the water, ये हम जानते हैं, राइट। फोर्थ पॉइंट देखते हैं क्या है एरिड सॉइल की। Due to the dry climate and high temperature evaporation is faster. जाहिर सी बात है, पहले ही क्लाइमेट क्या है, ड्राई है, उस पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, तो क्या होगा, जो थोड़ा थोड़ा बहुत बचा हुआ मॉइस्चर है वो जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा, उसकी वजह से और गर्मी बढ़ेगी, हॉटनेस बढ़ेगी। So due to dry climate, arid soil की बात हम लोग कर रहे हैं, ड्राई क्लाइमेट होता है, हाई टेम्परेचर होता है, इवोपरेशन इसकी वजह से बहुत ज़्यादा फास्ट होता है, इसीलिए सॉइल में ह्यूमस और मॉइस्चर कम होती है। अब आइए देखते हैं यहाँ पे सॉइल में ह्यूमस कहाँ से होगी। सॉइल में ह्यूमस तो तब होती है जैसे हम लोग अभी पिछले स्लाइड में पढ़ रहे थे अलूवियल वाले में, कि जहाँ पे डेसिडियस और एवरग्रीन फॉरेस्ट होता है अलूवियल में, वहाँ पे बहुत ज़्यादा उसमें ह्यूमस होता था, हम लोगों ने पढ़ा। अब देखिए एरिड सॉइल की कंडीशन क्या है।
यहाँ पे थोड़ी बुशेस मिल गई, यहाँ पे एक प्लांट मिल गया, मतलब बहुत ज़्यादा स्पार्स वेजिटेशन है। वेजिटेशन बहुत ही रेयर टाइप की है। जब वेजिटेशन हो गया, प्लांट और ट्रीज होंगे तभी तो ह्यूमस होगा ना। इसीलिए एरिड सॉइल में ह्यूमस और मॉइस्चर की, ह्यूमस की कमी इसलिए होती है क्योंकि प्लांट और ट्रीज बहुत ही स्पार्स हैं या न के बराबर हैं, राइट। और मॉइस्चर की कमी क्यों होती है? क्योंकि क्लाइमेट ड्राई होता है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है और इवेपोरेशन बहुत जल्दी से हो जाता है। मॉइस्चर के लिए आप, हमें पता है कि जो ट्रीज होते हैं वो वाटर you know release करते हैं अपने लीव्स से। ट्रीज और प्लांट्स भी बहुत कम है, तो ये रीजन है वहां पे मॉइस्चर और ह्यूमस न होने का। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। नेक्स्ट हम लोग करने वाले हैं next feature of arid soil, the lower horizons of the soil. Lower horizons of the soil मतलब सॉइल की कई लेयर्स होती हैं, जैसा कि हम लोग पढ़ चुके हैं सॉइल की कई लेयर होती हैं। मेनली सॉइल की सॉइल प्रोफाइल हम लोगों ने देखा कि चार लेयर होती हैं। तो इसका जो एरिड सॉइल का जो लोअर लेवल होता है, the lower horizons of the soil are occupied by kankar. कंकर, कंकर को हम लोगों ने सबसे पहले कहां पढ़ा था? बांगर में। बांगर सॉइल में हम लोगों ने पढ़ा था ना कि बांगर सॉइल में कंकर नोड्यूल्स होते हैं, वही वाले कंकर, ठीक है। So the lower lower horizons of the soil, यानी एरिड सॉइल का लोअर होराइजन में कंकर बहुत ज्यादा होता है। क्यों? क्यों कंकर बहुत ज्यादा होता है? कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से, कैल्शियम कार्बोनेट की कॉन्सेंट्रेशन की वजह से। आइए देखते हैं, because of the increasing calcium content downwards, यानी इस एरिड सॉइल में जब हम लोअर लेवल पे जाएंगे तो कैल्शियम का कंटेंट बढ़ जाता है, इसकी वजह से वहां पे कंकर ज्यादा मिलता है। अब इसकी वजह से प्रॉब्लम क्या होती है? The kankar layer formation in the bottom horizon, सबसे निचला वाला हो गया ना, जहां पे पेरेंट रॉक या बेड रॉक होती है, सॉइल प्रोफाइल में आप लोगों ने देखा होगा। The kankar layer of the kankar layer of formations in the kankar layer of formation किसकी वजह से हुआ? कैल्शियम कंटेंट की वजह से हुआ। बॉटम है ना, the kankar layer of formation in the bottom horizons restricts the infiltration of water, वो पानी को नीचे जाने ही नहीं देता। सो बेसिकली दोस्तों हम लोगों ने अभी क्या पढ़ा, हम लोगों ने अभी एरिड सॉइल के फीचर्स को देखा। एरिड सॉइल के जो मेन फीचर्स हैं ये रहे हमारे, कितने पॉइंट्स हो जाते हैं? One two three four five six. दोस्तों I must चलिए सारे के सारे पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग इसे खूब ध्यान से पढ़ें और समझें और याद भी करें।
अब हम लोग समझते हैं कि इसमें हम क्या ग्रो कर सकते हैं। हालांकि एनसीईआरटी में नहीं दिया है, लेकिन अब देखते हैं पहले। After proper irrigation these soils become cultivable as has been in the case of western Rajasthan. तो हमारी एरिड सॉइल हमारी पूरी कंट्री में केवल एक जगह पाई जाती है, वो है वेस्टर्न राजस्थान, राइट। ये बहुत ही इजी है, हम लोग इसे पिछले वाले स्लाइड में करके चल के देख सकते हैं। ये रहा हमारा वेस्टर्न राजस्थान, ये वाला एरिया है एरिड सॉइल का। ये ऐसा दिखता है, अगर ध्यान से देखो तो ऐसा लगता है जैसे कोई बुल बैठा हुआ हो। ये देखिए आप लोग, ऐसा लगता है जैसे कोई बुल बैठा हुआ हो, केवल इसका मुंह दिख रहा है। ये देखिए ना, बुल ऐसे, बुल की, बुल की बॉडी पे देखो ना, नेक के ऊपर ये भी होता है। तो अगर आप इसे विजुलाइज करो, केवल इतना पार्ट अगर विजुलाइज करो, इट्स इट सीम्स कि कोई बुल बैठा हुआ है, राइट। तो ये वाला एरिया हो गया हमारा एरिड सॉइल का। चलिए अब हम एरिड सॉइल के बारे में और भी देखते हैं क्या पॉइंट्स बाकी रह रहे हैं हमारे। बेसिकली यही है कि एरिड सॉइल हमारे वेस्टर्न राजस्थान में पाई जाती है, है ना। और हम लोग, ये हमारा एरिड सॉइल है जिसमें सैंड नोड्यूल्स होते हैं बड़े बड़े, राइट, स्पार्स वेजिटेशन होता है। नेक्स्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं, यहीं से आप लोगों को सिग्नल मिल जाएगा। नेक्स्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं फॉरेस्ट सॉइल। ये देखिए, ये है हमारी forest soil. Forest soil mountainous region में पाई जाती है, हिली रीजन में पाई जाती है। तो आइए देखते हैं what all is there in mount forest soil, which is as I already told you कि हिली एंड माउंटेनियस रीजन में हमारी ये फॉरेस्ट सॉइल पाई जाती है। आइए देखते हैं। तो हम पहुंच गए फॉरेस्ट सॉइल पर। फॉरेस्ट सॉइल फीचर है फॉरेस्ट सॉइल के, आइए देखते हैं। These soils are found in the hilly and mountainous areas where sufficient rain forests are available. जाहिर सी बात है इसका नाम है फॉरेस्ट सॉइल, तो फॉरेस्ट में ही होगी और यहाँ पे खूब रेन फॉरेस्ट होते हैं, यानी ऐसे फॉरेस्ट जो रेन पे यू नो डिपेंड करते हैं, रेन फॉरेस्ट। और इसका एरिया, रेन फॉरेस्ट का एरिया अगर हम देखना चाहें, अभी पिछली स्लाइड में चल के देखते हैं, आ, या अभी देख ही लेते हैं। रेन फॉरेस्ट का एरिया, बेसिकली रेन फॉरेस्ट का जो हमारा एरिया है वो ये रहा, जम्मू कश्मीर हो गया, लद्दाख हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तरांचल हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया। तो दीज आर द एरियाज जहाँ पे फॉरेस्ट सॉइल पाए जाते हैं। एक बार देख भी लेते हैं हम लोग। देखिए ये रही फॉरेस्ट सॉइल, ये अपना लद्दाख हो गया, जम्मू एंड कश्मीर हो गया, हिमाचल हो गया, उत्तर, उत्तरांचल हो गया, बेसिकली उत्तराखंड, ये अपना सिक्किम हो गया, सिक्किम सिक्किम है ये, और ये अरुणाचल प्रदेश है। तो बेसिकली लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तरांचल, सिक्किम और Arunachal Pradesh, these are the areas where forest soil is found. आइए दूसरी फीचर पढ़ते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे हमें चलना पड़ेगा एंड नेक्स्ट स्लाइड है हमारी ये। तो हमने देखा these soils are found in the hilly, these soils are found in the hilly and mountainous areas where sufficient rain forest is uh, are available. Next point है हमारा, ये तो हो गया कहाँ पे रेन फॉरेस्ट पाया जाता है, मतलब एरिया हो गया। दूसरा, the soils the soils texture varies according to the mountain environment where they are formed. Mountain का एनवायरनमेंट जैसे हम लोगों ने पिछले मैप पे देखा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तरांचल में कुछ अलग तरह का होता है, अरुणाचल प्रदेश में कुछ अलग तरह का होता है। तो उसी डिपेंडिंग ऑन दैट सॉइल का टेक्सचर, अगेन टेक्सचर मतलब proportion of sand, silt and clay in the soil. Next point है हमारा, दे आर लोमी। अब देखो उसी का एग्जाम्पल है ये, जो ये जो पॉइंट हम लोगों ने पढ़ा उसी का एग्जाम्पल है। They are loamy and silty. जो हमारी फॉरेस्ट सॉइल है वो लोमी और सिल्टी होती है वैली साइड्स में, एंड कोर्स ग्रेन्ड होती है अपर स्लोप्स में। इसे नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला पॉइंट है, in the snow covered areas of Himalayas these soils experience denudation. अब क्या है कि माउंटेन पे बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हुई या स्नो वहाँ पे बेसिकली बर्फ जम गए माउंटेन पे, तो जो सॉइल है एक लिमिट तक ही उसके वेट को बेयर कर सकती है, उसके बाद तो उसे नीचे आना ही है। और जब वो नीचे आएगी बेसिकली डेनुडेशन होगा। डेनुडेशन मतलब क्या हुआ? Washing away of the upper layer of the soil. तो जब, क्योंकि जो बर्फ होती है बहुत भारी होती है, स्नो बहुत भारी होती है, तो अपने साथ वो सॉइल को भी तोड़ती हुई चली जाती है, नीचे लेके आ जाती है, जिसे बोलते हैं you know glaciers melt हो रहे हैं या फिसल रहे हैं, स्लाइड कर रहे हैं। So in the snow in the snow covered areas of Himalayas these soils experience denudation due to heavy weight of snow and are acidic एसिडिक नेचर में हो जाते हैं यहाँ की सॉइल एंड लो ह्यूमस। अब जहाँ पे स्नो कवर्ड है वहाँ पे वेजिटेशन, स्नो कवर्ड एरियाज में वेजिटेशन तो बहुत स्पार्स होता है ना, बहुत ही कम प्लांट्स एंड ट्रीज होते हैं। तो जाहिर सी बात है जहाँ पे प्लांट एंड ट्रीज नहीं होंगे, चाहे हम एरिड सॉइल की बात कर लें, चाहे हम फॉरेस्ट सॉइल की बात कर लें, चाहे हम अलूवियल सॉइल की बात कर लें, राइट। अलूवियल सॉइल जो हमारी डेसिडुअस एंड एवरग्रीन फॉरेस्ट जहां पे था, उस जगह पे जो अलूवियल सॉइल थी that was rich in humus. Same applies here. जो स्नो कवर्ड माउंटेन है उस पर तो बहुत सी यू नो बहुत ही रेयर या बहुत ही कम प्लांट्स एंड ट्रीज होते हैं, that is why low humus content होता है। अगला पॉइंट है हमारा फॉरेस्ट सॉइल का ही, the soils found in the lower parts of the valley. ध्यान देना, ये बहुत ही ध्यान देने वाला है, lower parts of the valley particularly on the river terraces. ये बड़ा कंफ्यूजिंग होता है कि सर ये रिवर टेरेसेस क्या होता है। बहुत ही सिंपल है, आइए इस डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। देखिए बारिश में क्या होता है, रिवर एकदम पानी से भरी होती है दोनों तरफ। These are the two banks of the river. ये पहला बैंक हो गया, ये दूसरा बैंक हो गया, राइट। रिवर के दो बैंक्स हो गए। बारिश में एकदम लबालब भरा रहता है। अब जब बारिश कम होती है तो क्या होता है, थोड़ा नीचे आता है पानी। ये दोनों फिर टेरेसेस हो गए। उसके बाद समर में ये टेरेसेस एकदम नीचे चले जाते हैं। आइए इस डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। तो देखिए बारिश में तो पानी यहाँ तक एकदम भरा हुआ है, तो ये दोनों टेरेसेस हैं। बारिश कम हुई तो पानी का वाटर लेवल यहाँ पे आ गया, ये दोनों टेरेसेस हो गए। और समर में तो लेवल ये हो जाता है, ठीक है। तो ये टेरेसेस होते हैं रिवर के, ये टेरेसेस होते हैं, राइट। तो क्या बोला इन्होंने, the soils found in the lower parts of the valley particularly on the river terraces and alluvial fans. इसमें भी काफी कंफ्यूजन होती है कि ये अलूवियल फैन क्या होता है। ये देखिए जो अलूवियल फैन होता है ये एक ट्रायंगल एरिया होता है। देखिए तीन तरफ से ही होता है। ये आप फॉरवर्ड एरिया मान लीजिए या आप लेफ्ट या राइट में कुछ भी मान लीजिए। तो ये जो होता है ये अलूवियल फैन होता है और रिवर्स अपने साथ ढेर सारे you know fertile soil लाती हैं, अपने साथ प्योर ह्यूमस लाती हैं। माउंटेन्स पे पत्थरों को काटते हुए तोड़ते हुए ढेर सारी you know ग्रेन्स भी आते हैं इनके साथ, फाइन ग्रेन्स। तो ये अलूवियल जो फैंस होते हैं फॉरेस्ट सॉइल के काफ़ी फर्टाइल होते हैं। एक बार हम फिर से फटाफट देखते हैं इसमें क्या बोला गया है। इसमें भी यही बोला गया है कि forest soils found in the lower part of the valley In the lower part of the valley particularly दो, दो, दो टर्म है, द रिवर टेरेसेस जो हम लोगों ने यहां देखा, रिवर टेरेसेस ये रहे, one terrace, two terrace, three, depending on water level, and alluvial fans. River terraces and alluvial fans में जो फॉरेस्ट सॉइल पाई जाती है वो फर्टाइल होती है, अदरवाइज ये सॉइल ज़्यादा फर्टाइल नहीं होती है। ठीक है, हम लोगों ने इस पॉइंट में यहाँ पे इस पॉइंट ये दिस पॉइंट टॉक्स अबाउट की एरिया, यानी फॉरेस्ट सॉइल कहाँ कहाँ में मिलती है, ये एरिया की बात करता है। और बाकी ये जो हमारे चारों पॉइंट्स हैं <clears throat> ये उसके फीचर की बात करते हैं, फॉरेस्ट सॉइल के फीचर की बात करते हैं। दोस्तों आई होप आप लोगों को समझ में आया। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.